विनर वो होते हैं जो बार बार हारने के बाद एक बार और प्रयास करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो समेकित कृषि प्रणाली पे होने वाली है और आज हम पहुंचे हैं बिहार के अरवल ज़िले के पिंजरावा गांव में। यहाँ एक किसान हैं जो समेकित कृषि प्रणाली को अपनाए हैं और एक बहुत ही छोटे स्तर पे इन्होंने जुगाड़ तकनीक का इस्तेमाल करके आज फार्मिंग ये कर रहे हैं। इनके बारे में मैं बता दूं दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी कंपनी में ये ड्राइवर का काम करते थे। किसी कारणवश ये काम को छोड़ दिए और अपने गांव में आके इन्होंने कृषि को अपनाया और एक बहुत ही अच्छे तरीके से इस फार्म को ये संचालित कर रहे हैं। साथ में बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने जुगाड़ तकनीक का इस्तेमाल करके इंक्यूबेटर भी बनाया है और हैचिंग करने की भी व्यवस्था की है। तो आइए तमाम तरह की जानकारी हम इनसे लेंगे। तो आइए देर न करते हुए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करेंगे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे यहाँ आए।
जी जी सर, थोड़ा सा परिचय हमारे व्यूअर्स सब्सक्राइबर को आप दे दीजिए जो देख रहे हैं।
नमस्कार, मैं मोहम्मद आदिल अथर, अरवल ज़िला पिंजरावा का रहने वाला हूँ और ये मैं फार्म अभी शुरू किया हूँ जो हमारे Ashutosh सर हमारे यहाँ आके हमारा देखें और हमको उत्साह दिए हैं ये करने के लिए।
जी जी
इनका वीडियो देख देख के प्रेरणा मिला, इनका नीरज सर का वीडियो देख देख के प्रेरणा मिला। और आप सभी दोस्तों से भी मैं यही कहूँगा कि अगर शुरू करना है तो छोटे स्तर से ही शुरू करें।
जी जी सर, ये कब इसकी शुरुआत की है?
सर इसका जो बुनियाद डाला है समझ लीजिए कि फरवरी से 20 माने 18-20 फरवरी से, और वो अब हम करते जा रहे हैं और धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं।
जी जी आदिल जी, ये ऐसा जुगाड़ कहाँ से आप लगाया है और सब कुछ एकदम मतलब देसी जुगाड़ में आप सब काम कर रहे हैं?
सर ये हमारा माने डेढ़ कट्ठा का घर के लिए बनाया हुआ था, जिसमें आगे से घर और दुकान बनाए हुए हैं।
हम्म, हम्म,
इतना माने वेस्ट जा रहा था तो वो सारा टाइप का था, तो हम सोचा बैठे बैठे कुछ करना चाहिए।
हम्म,
आप लोग का वीडियो देख के जो प्रेरणा मिला तो हम बोला ये वेस्ट जा रहा है तो कुछ करना चाहिए। तो इसमें थोड़ा पैसा लगा के जाल उल ला के इसको बांस उस गाड़ के घेर घार के इसको हम एक फार्म का सेटअप दे दिए और वो इंक्यूबेटर खुद से बना के उसमें से बच्चा निकाल के, और आज आप देख लीजिए जो सामने है, कोई इसमें फेंक फाक वाला बात नहीं है।
जी जी पहले क्या काम करते थे थोड़ा वो बताइए।
पहले सर हम ड्राइवर वर्सेस ऑपरेटर, जो पोकलैन एक्सावेटर बोलते हैं, लोडर या TM transit mixer, dump dump truck, ये सब कंपनी में हम चलाते थे। पहले सऊदी थे, बाद में ओमान थे। ओमान से आके यहाँ पे गेमन इंडिया के 69 में 91 प्रोजेक्ट सुपौल में, ये दो प्रोजेक्ट पे काम करके, फिर वो के सी सी बिल्ड कौन है वहाँ Mumbai to Goa four lane बन रहा है, उसमें काम करके अगले साल जनवरी में घर आए जो नहीं जा सके लॉकडाउन के वजह से और दूर था और फिर कंपनी हमको बुला रहा था।
जी जी।
लेकिन ये जो ये कोरोना महामारी का जो डर है, लोग इतना पैदल आए ना, जो फिर हमको जाने का हिम्मत ना किया कि बीस हज़ार, अठारह हज़ार के लिए उतना हम कुछ घर पर ही करके कर लेंगे।
जी। जी जी।
और वो आप लोग का वीडियो देख देख के हम इसको स्टार्ट किया।
अभी सर बताइए क्या क्या अभी आप पाले हुए हैं इस फार्म में?
अभी सर हमारे पास चार पाँच बकरी खस्सी है मिला के, बड़ा छोटा, और बाकी लगभग चालीस के आसपास में खाकी कैम्बल और इंडिया रनर का चार पाँच चूज़ा है और खाकी कैम्बल है।
जी जी। जी जी।
और बाकी कुछ बड़ा छोटा मिला के जो छोटा है वो चालीस पचास अलग सेट में मुर्गी का बच्चा डाला हुआ है और बाकी इधर है, बड़ा में है चालीस तीस चालीस बच्चा, और कुछ चेचक होने की वजह से मर गया।
हम्म, जी जी। जी। ये अ, अगर हम बात करें कि खाकी कैमल तो क्या मतलब खाकी कैमल हो या इंडियन रनर हो दोनों में सर बेहतर क्या कौन होता है?
दोनों में सर बेहतर खाकी कैम्बल है, इसलिए कि आप अगर इसको पेरेंट्स बनाएंगे, अंडा का प्रोडक्ट भी है, मांस के लिए भी आप इसका जो इसका जो फीमेल मेल होगा, इस, इसके मेल को आप सेल आउट कर दे सकते हैं। वही इंडिया रनर के दाम में मेला हम लोग इधर जो हाट लगता है वहाँ मंगरा हाट, सोमवारी मेला, कहीं भी ले जाके आप सेल आउट ढाई से तीन सौ में आराम से हो जाता है।
जी जी। जी जी।
कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। मार्केट अपना बनाना पड़ेगा, किसी के भरोसे नहीं रहना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मार्केट कोई गांव में भी लोग आया पूछने, अपना एडवर्टाइज कर दिया है, बता दिया है लोग को जो आते हैं।
हम्म
आधा किलो से तीन पौवा का जो चूज़ा हो गया है उसको तौल के तीन साढ़े तीन सौ रुपये किलो ऐसे दे देते हैं मुर्गा।
हम्म हम्म जी जी।
और मुर्गी को पेरेंट्स बनाने के लिए अंडा उत्पाद के लिए रखे हैं, और जो इसका है खाकी कैम्बल का, उसको भी इसी तरह से करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म जी जी।
और खाकी कैम्बल अच्छा इसलिए है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा पानी का ज़रूरत नहीं है।
अच्छा।
खाकी कैम्बल अभी देख लीजिए, अब ये दो महीना का हो गया है, अभी तक इसको पानी के टब में देते हैं, अपना मूड़ी डुबा लिया, इसका आँख धुलना चाहिए, लेकिन इंडिया रनर को स्पेस चाहिए घूमने के लिए, इसलिए हम इंडिया रनर को ना चॉइस करके खाकी कैम्बल को चुना है।
हम्म बस। बिल्कुल बिल्कुल। कितना लगभग अंडा कितना दे देती है ये?
जैसे सर अभी तो मेरे यहाँ शुरू नहीं किया है जो हम एकदम एक्यूरेट बता सकते हैं, लेकिन जैसा कि सुना है कि दो सौ, एक सौ माने दो सौ अस्सी से तीन सौ बीस तक देता है।
हम्म हम्म जी जी।
अब देखिए हमारे पास कितना देगा वो तो आने वाला टाइम में दो महीना के बाद, ढाई महीने के बाद पता चल जाएगा।
अभी कितना देसी मुर्गा कौन सा रखे हुए हैं और किस किस नस्ल का है वो बताइए।
देसी में जो है सर हमारे माने बाहर का कोई ब्रीड नहीं है, गांव का ही कलेक्शन करके जो अंडा है देसी का है।
हम्म
और कुछ कड़क, एक दोस्त के पास कड़कनाथ की मुर्गियां थी, उसके पास से अंडा ला के खुद हैचिंग करके निकाला हुआ जो आठ दस कड़कनाथ का, दस से बारह चूजा कड़कनाथ का होगा, और बाकी छोटा छोटा है कड़कनाथ का, और बाकी देसी ब्रीड है, प्योर देसी ब्रीड गांव वाला।
जी। जी जी। जी।
आदिल जी, अब बात करते हैं कि जैसे किसी भी चीज़ का आप पालन करते हैं तो शुरुआती दौर में सबके साथ समस्या आती है, आपके साथ भी आई होगी, क्या आई थोड़ा सा बताइए।
जी जी। सर समस्या तो बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन चूँकि हम छोटे स्तर से किए थे और छोटे स्तर से ही करने के वजह से आज हम हताश नहीं हैं।
बिल्कुल।
और जो समस्या हमारे पास आई तो हम इनका वैक्सीन वैक्सीन भी कर देते हैं।
हम्म।
समय समय पर जो वैक्सीन है उसका शेड्यूल देखते हैं और किसी जो दोस्त किए हुए हैं उनसे पूछ उछ के तो वैक्सीन इसका गम्बोरो का है माने और इसका लसोटा रानी खेत का है, ये सब का कर देते हैं।
जी जी जी। लसोटा
और एक उसका फॉल पॉक्स बोलते हैं जिसको चेचक, तो बयालीस दिन के बाद होता है।
जी।
तो सबसे बड़ा समस्या क्या है सर हम छोटा फार्मर के लिए कि इसका कोई छोटा डोज नहीं है।
हम्म।
दो सौ बच्चे का है, पाँच सौ बच्चे का है, एक हज़ार बच्चे का है। अब हमारे पास तीस बच्चा निकला है तो दो सौ का डोज लाना पड़ता था और लाते थे और देते थे, कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन उसके लिए जैसे बयालीस दिन का हुआ, कुछ चूज़ा सेल आउट कर दिया, कुछ बचा, तो अब मान लीजिए कि बीस बच रहा है तो बीस के लिए तो फॉल पॉक्स का वैक्सीन लाना असंभव है।
जी।
और वो अभी यही अप्रैल से जून तक में फॉल पॉक्स आता है और वही आने के कारण मेरा डेढ़ सौ से दो सौ बच्चा लॉस हो गया।
हम्म। मोर्टेलिटी हो गई।
जी, मोर्टेलिटी हुई उसकी। और बाकी ऐसा कोई समस्या नहीं आया, यही चेचक का समस्या आया था और बाकी बत्तख में अभी तक कोई समस्या नहीं।
जी। और ये मुर्गी वगैरह में?
मुर्गी में वही फॉल पॉक्स आया था, बाकी कुछ नहीं, बाकी सब बढ़िया है।
जी जी।
कुछ देर के लिए फिर उस जोन में भी छोड़ देते हैं, अपना खा पी लेता है, चर चुन के कीड़ा मकोड़ा भी, जिससे हमारा एक टाइम का फ़ीड बच जाता है।
जी, बहुत बढ़िया। अब सर हम बात करते हैं जो ये आप देसी जुगाड़ में आप ये शेड बनाए हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए कितना एरिया है और लगभग कंस्ट्रक्शन में आपने कितना खर्च किया?
<coughs> सर कंस्ट्रक्शन में तो ऐसा समझ लीजिए कि ये जो दीवार उठाने के लिए हमारा बांस बल्ली जो लाए थे ना, मेरा कंस्ट्रक्शन में नाम मात्र मतलब है कि वही पाँच हज़ार रुपया के आसपास खर्च हुआ है।
हम्म। खर्च हुआ है। जी जी।
ये हमारा पहले से सेट था जो घर में पहले डाले हुए थे एल्बेस्टर, जो वेस्ट हो गया, छत्ता जब ढलाई किए तो वेस्ट हुआ तो यहाँ ला के डाल दिए थे।
हम्म, हम्म, जी
और वही घर बनाने में जो बांस उस लाए थे भाड़ा उरा के लिए, वो सब बांस से देसी जुगाड़ में बना के ये लगभग तीन सौ से सवा तीन सौ स्क्वायर फीट का ये सेटअप दिए हुए हैं, जिसमें एक सौ स्क्वायर फीट उधर है और बाकी दो सवा दो सौ स्क्वायर फीट ये अलग है, वो छोटा चूज़ा के लिए है, कुछ दिन के लिए ब्रूडिंग कराने के लिए, और बाकी को फिर बड़ा को इसमें शिफ्ट कर देते हैं।
हम्म। एरिया है। जी जी। जी जी। जी जी।
और अभी आगे का प्लान बाहर खेत में करेंगे, जैसे जैसे बड़ा मेरा ज़्यादा होगा।
जी जी।
तो इसमें जो शेड में है वो पाँच हज़ार रुपया मेरा खर्च हुआ है। यही जाल लगाने में दो ठो पच्चीस पच्चीस सौ करके दो बंडल जाल लाया था।
जी जी। आदिल जी, आपके पास अभी बकरियां हैं, कुछ बकरियां भी हमने देखी थी गेट के पास आप लगाए हुए थे, कौन से नस्ल की है और उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर वो उसकी मदर सिरोही थी, बाकी यहाँ उसका ब्रीडर जो था ब्लैक बंगाल था और उसी से चल रहा है और सब लगभग अब समझिए कि ब्लैक बंगाल एटी परसेंट हो चुकी है।
जी जी।
और ब्लैक बंगाल ही बेहतर है यहाँ के आबो हवा के लिए। और कोई भी भाई अगर यहाँ पे बिहार के एरिया में और अपने ख़ास के मगध एरिया में करें तो ब्लैक बंगाल या बरबरी से ही करें।
जी जी। जी जी।
ब्लैक बंगाल चूँकि इधर सूटेबल है, ब्रीडर आप अच्छे नस्ल का रखें, किसी का भी तोतापुरी, जमुनापुरी, बीटल, बड़ा ब्रीडर रखें, लेकिन फीमेल जो है वो ब्लैक बंगाल का ही रखें।
जी जी। जी।
हमारी एक सिरोही थी जिसको ब्लैक बंगाल से ही क्रॉस करा के मैं उसको ब्लैक बंगाल में कन्वर्ट कर लिया हूँ।
अब बात करते हैं सर, जैसे बहुत सारे हमारे युवा भाई सामने से देख रहे हैं, बहुत सारे किसान हैं ऐसा जो थोड़ा ट्रेडिशनल फार्मिंग से उब गए हैं और इस काम को करना चाहते हैं, तो वो सीधे सीधे इनकम पूछते हैं और ये तो लगभग इतना इतने छोटे एरिया में लगभग कितना आप मुनाफा कमा लेते हैं?
सर इतना छोटा एरिया में भी आप कोई फेंक फाक वाला बात नहीं है, आप खुद भी एक माने कम पढ़ा लिखा भी आदमी उसको जोड़ घटाव कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हम इतना में भी अपना 200 पेरेंट्स रख लेंगे तो पंद्रह हज़ार में कोई पंद्रह से बीस हज़ार रुपया कमाना कोई नामुमकिन नहीं है।
जी जी बिल्कुल।
और इसमें आप मैं इसको दो फ्लोर करूँगा, ऊपर में इसको मुर्गी का करने वाले हैं और नीचे में मैंने बत्तख रहेगा।
जी जी।
लगभग मेरा इसके अंदर 200 पीस का टारगेट है जो घर पे रहेगा, बाकी अलग से फार्म में। आप 200 पीस पे भी और कुछ बकरियाँ रख के आठ घंटा अगर अच्छा से मेहनत समय देते हैं तो पंद्रह से बीस हज़ार रुपया कमाना कोई बहुत बड़ा बात नहीं है।
जी
आपको दूसरे जगह मजदूरी करने का ज़रूरत नहीं है।
जी। सर अभी जैसे अभी उधर आप दूसरे रूम में इंक्यूबेटर भी बना रखे हैं, वो भी एकदम पूरा जुगाड़ तकनीक से, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, क्या उसमें कितनी कैपेसिटी का आपने वो हैचरी जो आपने इंक्यूबेटर बनाया है, कितने कैपेसिटी का है?
सर अभी जो इंक्यूबेटर है वो छोटा छोटा है हमारे पास, जो थर्मोकोल मछली का डब्बा जिसको बोलते हैं थर्मोकोल, उसमें बनाया है, जिसमें आप बत्तख का उसमें पचास से पचपन अंडा डाल सकते हैं, मुर्गी का साठ से सत्तर अंडा डाल सकते हैं।
हम्म,
और मैं डाल के उसमें निकाला भी हूँ।
जी।
जो मुर्गी का सेवेंटी से एट्टी परसेंट रिजल्ट है और बत्तख का फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट रिजल्ट है, जिसके में जो हमारे पास है और उसमें रिज़ल्ट है।
अच्छा। जी जी बिल्कुल।
और अभी तीन में आप देख लेंगे अंडा डाला हुआ है बत्तख का, किसी में पचपन है, किसी में चौवन है, किसी में संतावन है, इस तरह से डाला हुआ है।
जी।
और अभी चूँकि छोटे स्तर से किसी भी चीज़ को समझने के लिए छोटे स्तर से धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सीढ़ी चढ़ना चाहिए, एक बार डायरेक्ट छत्ता पे नहीं चढ़ सकते हैं, तो इसलिए स्टेप बाय स्टेप आगे चल के हम उसको बड़ा एक इंक्यूबेटर जो बॉक्स में बनाने वाले हैं 500 का।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म,
लेकिन फ़िलहाल अभी जो है वो सत्तर सत्तर माने मान के चलिए मुर्गी का साठ से सत्तर अंडा और छः इनकु पाँच इंक्यूबेटर हम बनाए हुए हैं।
जी जी। सर सर लगभग कितना वो उसमें बनाने में खर्च आया होगा?
सर एक इंक्यूबेटर में मान लीजिए नॉर्मल मतलब पच्चीस सौ, दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपया।
एक सर मेरा आखिरी सवाल है जो सब लोग से मैं पूछता ही हूँ। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो हमारे सऊदी अरबिया, कतर, अभी तो देख रहे हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका से भी लोग देख रहे हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वहाँ से देख रहे हैं आपको और वहाँ अपने काम से खुश नहीं है। वो यहाँ आके अपने भारत देश, बिहार जैसे राज्य में आके अपना काम शुरू करना चाहते हैं। उन लोगों को क्या आप संदेश देना चाहेंगे?
सर सबसे पहले तो मैं अपने दोस्तों को यही कहूँगा कि मैं भी वैसा ही एक आपका साथी हूँ जो सऊदी, ओमान और अच्छी इंडिया में भी अच्छी अच्छी कंपनी, गेमन इंडिया जैसी कंपनी और के सी सी बिल्डकॉन जैसी कंपनी, अच्छी अच्छी कंपनी में, कंस्ट्रक्शन की कंपनी में काम करने के बाद ये डिसीज़न लिया कि अपना कुछ करें।
जी।
और इसी तरह से मैंने आप लोगों का चैनल देखा जिससे हम लोगों को उत्साह मिला और आप लोग जो सही दिशा दिखाते हैं। सबसे बड़ा बात है कि कोई कहीं पर झोल पट्टी वाला नहीं है, सही दिशा और अच्छा राय मशवरा दे देते हैं। तो आप ये काम कहीं ना मजदूरी ना करके आप इसको कर सकते हैं छोटे स्तर से। लेकिन एक बार जैसे बहुत से मेरे भाई हैं ना, सऊदी से आए, बीस लाख कमा के आए हैं तो सोचते हैं एक ही बार इन्वेस्ट कर दे, तो ऐसा गलती ना करें। मैं उनको यही राय दूंगा कि ऐसा गलती ना करें, आप अपना पैसा सेफ रखें, बैंक में रखें, आप उसमें दो लाख लगाइए, दो लाख एक लाख लगा के पहले छः महीना साल भर पेशेंस रख के अनुभव उसका माने आप हासिल कीजिए। आपको जब उसका मालूमात अच्छे तरीक़ा से हो जाए, आप धीरे धीरे अपना उसमें इन्वेस्ट बढ़ाइए, एक बार ना डालें। मैं अपने दोस्तों से यही कहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद सर जो हमारे यहाँ आए।
दोस्तों ये थे आदिल साहब जो बहुत अच्छी बात बताए कि हमेशा हमें सेकंड फ्लोर पे जाने के लिए नीचे से सीढ़ियों को चढ़ना पड़ता है और तब जाके हम ऊपर पहुंचते हैं। कहने का मतलब कि हमेशा आप जब भी काम करें तो छोटे स्तर से करें और तब जाके जैसे जैसे आपके पास अनुभव आए उसको जो है आप प्रॉफिट में मल्टीप्लाई करते जाएं और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाते जाएं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी अगर हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गया हो, आपके अंदर कोई डाउट है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सर का नंबर दिया रहेगा, आप इनसे बात कर सकते हैं। इनका पता भी पूरे पते के साथ इनका नंबर मैं दे दूंगा, आप यहाँ आके फार्म भी विजिट कर सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.